hello friends, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे आज का इतिहास में 10 अगस्त की प्रमुख ऐतिहासिक घटनाओं के बारे में और जानेंगे साथ ही प्रसिद्ध व्यक्तियों का जन्म और निधन। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले जान लेते हैं 10 अगस्त की महत्वपूर्ण घटनाएँ। तो असीरियाई साम्राज्य के राजा सिन सारिसकुन की हत्या सोलह छः सौ बारह ईसा में हुई थी और निनेवह नगर का पतन हुआ था। ये दोस्तों, ये सभी घटनाएँ 10 अगस्त की। पुर्तगाली समुद्र जहाज के कैप्टन डियागो डियाज मेडागास्कर को 1500 ईसा में देखने वाले पहले यूरोपीय बने। पुर्तगाली सैनिकों ने 1511 ईसा में मलेशियाई राज्य मलक्का के एक हिस्से पर कब्जा किया। ऑटोमन साम्राज्य और ऑस्ट्रिया ने सोलह ईसा में शांति के लिए बसवार की संधि पर हस्ताक्षर किए थे। इंग्लैंड के राजा चार्ल्स ने 1675 ईसा में ग्रीनविच वैधशाला की आधारशिला रखी। हॉलैंड और फ्रांस के बीच सोलह ईसा में निजमांगेन शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। कार्लोस तृतीय सत्रह ईसा में स्पेन का सम्राट बना था। अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा करने वाले दस्तावेज की प्रति औपचारिक रूप से सत्रह ईसा में लंदन पहुँची। तुर्की ने सत्रह ईसा में रूस के खिलाफ युद्ध की घोषणा की थी। पेरिस में सत्रह तिरानवे को लूव्र संग्रहालय का उद्घाटन हुआ। 200 साल पुराने पश्चिमी कला इतिहास के संग्रहालय में दर्ज है और इनमें से एक है मोनालिसा। इक्वाडोर ने 1809 में स्पेन में स्वतंत्रता हासिल की। मिसौरी 1821 में अमेरिका का चौबीसवां राज्य बना। सीरिया में 1822 को आए विनाशकारी भूकंप में 20,000 लोगों की मौत हुई थी। कैरेबियाई द्वीप समूह बारबाडोस में 1831 ईसा को चक्रवाती तूफान से डेढ़ हजार लोगों की मौत हुई। अमेरिकी कांग्रेस ने 1846 में स्मिथसोनियन इंस्टीट्यूट स्थापित करने के विधेयक को मंजूरी दी। बच्चों के चहेते स्पाइडरमैन कॉमिक बुक उन्नीस सौ बासठ में अमेजिंग फैंटेसी में नजर आया था। प्रथम विश्व युद्ध में 1920 को पराजित होने के बाद उस्मानी शासन ने सीवरेज समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। इटली और स्पेन के बीच 1926 में शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए गए।
द्वितीय विश्व युद्ध में 1945 को जापान की पराजय के बाद कोरिया का उत्तरी भाग रूस की लाल सेना के अधिकार में चला गया और कुछ दिनों बाद कोरिया का दक्षिणी भाग अमेरिका के अधिकार में चला गया। अमेरिका के अंतरिक्ष अधिकारियों ने 1966 में केप कैनेडी से अंतरिक्ष में रॉकेट उतारने के लिए उपयुक्त स्थान का चित्र लेने हेतु पहला अंतरिक्ष यान भेजा। 29 अक्टूबर को चंद्रमा पर दुर्गा दुर्घटनाग्रस्त होकर तबाह हो गया। उपग्रह एस एल वी थ्री का प्रक्षेपण उन्नीस सौ उन्यासी को किया गया। पंद्रह महीने की यात्रा के बाद मंग मगेलन अंतरिक्ष यान 1990 में शुक्र पर पहुंचा और शुक्र पर उतरने से पहले कुछ देर तक के लिए उसका संपर्क कैलिफोर्निया स्थित संचालन केंद्र से टूट गया था। चेचन्या में इस्लामिक भूरा ने 1999 में दागिस्तान को स्वतंत्र घोषित किया। श्रीलंका में 2000 को, सन 2000 को सिरिमावो भंडारनायके का प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा और आर विक्रम नायके श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री नियुक्त। जिनेवा में आत्मनिर्णय के अधिकार पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हुआ था। अमेरिकी प्रक्षेपास्त्र प्रणाली को 2001 में रूस का सशर्त समर्थन मिला। यूरी मालेनचेंको पहले ऐसे व्यक्ति बने जिन्होंने अंतरिक्ष में 2003 में शादी रचाई थी। इंग्लैंड में 2003 को अब तक का सबसे अधिक तापमान 38.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया था। संयुक्त राष्ट्र और सूडान के बीच 2004 को दारफुर कार्य योजना पर हस्ताक्षर किए गए। तमिल विद्रोहियों पर फौजी कार्रवाई में 2006 को श्रीलंका में 50 नागरिक मारे गए थे। अमरनाथ जमीन सुलझाने के लिए सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल की बैठक में उच्च न्यायालय के वर्ष 2005 के आदेश पर लागू करने पर 2008 में सहमति बनी और चेन्नई की एक लैब में एंटी एड्स वैक्सीन का सफल परीक्षण किया गया था। भारत के, भारत ने 2010 में उपग्रह स्थिति तंत्र आधारित विमान प्रचालन तंत्र गगन का सफल परीक्षण किया था। अब जानते हैं दोस्तों 10 अगस्त को जन्मे व्यक्ति। तो वियतनामी सम्राट ली होन का जन्म 911 ईसा में हुआ। आरागॉन के जेम्स द्वितीय का जन्म बारह सौ सड़सठ में हुआ। बोहेमिया के जॉन का जन्म बारह सौ छियानवे में हुआ। इतालवी कार्डिनल फ्रांसिस्को जबरेला का जन्म 1360 में हुआ। जर्मनी के अल्बर्ट द्वितीय का जन्म तेरह सौ संतानवे में हुआ। जर्मन वकील और राजनीतिक याकूब स्टर्म वॉन स्टेरमेक का जन्म चौदह सौ नवासी में हुआ।
बेलोइस के मेडीन का जन्म 1520 में हुआ। जर्मन आर्गनिस्ट और संगीतकार हीरोनिमस प्रोटेरियस का जन्म 1560 में हुआ। फ्रांसीसी गणितज्ञ और अकादमिक गाइल्स डे रोबरवल का जन्म 1602 में हुआ था। इतालवी पादरी और मिशनरी यूसेबियो कीनो का जन्म 1645 में हुआ। रूसी चित्रकार और अकादमिक एंटोन लोसेंको का जन्म सत्रह में हुआ। प्रख्यात संगीतकार विष्णु नारायण भातखंडे का जन्म 1860 में हुआ था। देश के चौथे राष्ट्रपति बी बी गिरी का जन्म अठारह सौ चौरानवे को हुआ। भारतीय सिनेमा की अभिनेता प्रेम अदीब का जन्म 1916 में हुआ। चंबल के बीहड़ों से सियासत गलियारों तक पहुँचने वाली फूलन देवी का जन्म उन्नीस में हुआ था। अब जानते हैं 10 अगस्त को हुए प्रमुख व्यक्तियों का निधन। तो झंडा गीत है विजय विश्व तिरंगा प्यारा के रचयिता श्यामलाल गुप्त पार्षद का जन्म निधन 1977 को हुआ था। भारत की पहली महिला संगीतकार सरस्वती देवी का निधन 1980 को हुआ था। प्रसिद्ध लेखक एवं व्यंग्यकार हरिशंकर परसाई का निधन उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ था। भारतीय संस्कृत विज्ञान पद्म भूषण आचार्य बलदेव उपाध्याय का निधन उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.